मेरे को बता है यार मैंने आपको बोला था कम्यूटी टैप पे पोस्ट डालके आज मैं आपके लिए वीडियो नहीं लेकर आपाऊंगा तो आप रेड्मी नोट से मपरो का रिव्यू देकर काम चला लो तो बहिया यार क्या करूँ मेरा आपके बिना दिल ही नहीं लगता है तो मैंने सुझा क्योंना वीडियो बना दे और मैंने वीडियो का आज का टाइटल भी ऐसा चुन है जो कि आपको पसंद आएगा और ये है एपरिल में आने वाले पांच ऐसे डिवाइस जो कि मार्केट क को हिला के रख देंगे और हम गाना गा पाएंगे खली बली हो गया है दिल है कि नहीं जब भी कोई नया स्मार्टफोन आजकल आता है ना दिल एक दम से हिल जाता है मलग खलबली मच जाती है पूरी मार्केट के अंदर क्योंकि एक से बढ़के फोन आते हैं और तवाइस ही मचा देते हैं और पिछले फोन था हमें ऐसे जबते हैं यह क्या हो गया पिछला हमने आप यहां पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीज़ेगा क्योंकि बहुत जादा अच्छा लगता है बहुत जाला मज़ा आ जाता है और चैयों को पहरी बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके उस बेल बटन को दबा देए ताकि हर एक वीडियो आपके पास सबसे पहले पह इसकी एक HD प्रस वाले डिस्प्ले हो सकते है चाहां पर स्नाप रगन 632 का सपोर्ड हो सकता है 4000 एमेज की बैटरी हो सकती है और इस फोन का जो प्राइज आएगा वो सात हजार के करीब होने वाला है और इस प्राइज में खली बली हो गया है दिल मतलब फिर से खलवली बज कि ये ने कुछ अमेजिंग लीक्स आ रहे हैं पर बहुत मिक्स लीक्स आ रहे है इसके वरह में दो वीडिए बाजको हो दो नोगा यहां पर लिंक नीचे है इनमें से कुछ भी सच हो सकता है क्योंकि मिक्स लीक्स आ रहे है इत्ता बनार चल रहा है कि I am design overall change हो सकता है realme के device इसका और शाहिद इस पर glass bag ने को मिल सकता है और performance के लिए 700 series का एक processor दिखने को मिल सकता है बैटरी भी बड़ी होगी और सबसे बड़ा highlight point होगा कि इसमें VOOC charge दिखने को मिल सकता है तो ये है Realme 3 Pro जो कि मचा देगा आपकी दिल में खली बली तीसरा फोनों का Samsung के fans के लिए और ये है A60 यानि कि A50 इतना ज़्यादा हमें पसंद आया था Samsung एक गलती कर गया कि यहां पर हमें उन्होंने दिया polycarbonate का bag जो कि इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता हाथ में बगड़ना वैसे तो देखने में बहुत सुन्दर है पर जो हाथ में बगड़ना तो इतना मजा नहीं आता और A50 के बार में वीडियो में जल्दी देने वाला हूं फुल रिव्यू देने वाला हूं उसके लिए यार पहले से प्रिकाट दे रहा हूं साथ ही साथ यहां पर बहुत बड़ी 6.7 इंचिस की डिस्पे देंगे को मिल सकती है तो यहां पर अगर सैमसंग ऐसा कुछ कर देता है तो मैं कहूंगा मजा आ जाएगा और इसका प्राइस जाता नहो 25 तक आए तब भी मैं कहूंगा सैमसंग बहुत कमाल काम करेगा अब य यहां पर मैं इत्ता बदा दूँ यह जो फोन है इसके बाद आपको शायद एसके बाद आपको शायद A70 देंगे मिल सकता है A90 देखने में मिल सकता है A90 में पॉप अप सेलफी हो सकती है सैमसंग का पहला फोन ऐसा हो सकता है और A70 में तो पता नहीं क्या होने मला है तो यहां पर यह सारी चीज़े सामने आईए लास्ट फोन फिफ्ट फोन होगा हुआवे की तरफ से जोगी लाँच हो गया है पर इंडिया में नहीं आया तो इंडिया में भी आ सकता है बहुत ही जल्द और यह होगा P30 प्रो और यह अमेजिंग फोन है कहूँगा S10 Plus के बाद अगर कोई मेरे को बेस फ्लैक्शिफ फोन इस वक्त लग रहा है वो है Huawei का P30 Pro इसका प्राइस जाधा जाने वाला है सामसंग से तो एट लास सामसंग बेस्ट बचेगा पर सामसंग अगर आपको नहीं लेना और चार कैमरा मिलेंगे बैक साइट पर एक 40 Megapixel का 20 Megapixel का 8 Megapixel का और एक TOF यहाँ पर होगा जो कि आपको depth देगा तो यहाँ पर एक चीज़ और बता दूँ कि 5X की optical zoom डाली गई है जहाँ पर OAS भी इंप्लिमेंट किया गया है और यहाँ पर एक और अच्छी बात बताओं इसको आप बहुत जादा zoom कर सकते हैं सरफ 5X नहीं उससे उपर काफी उपर जा सकते हो और OAS की वदर से यह बहुत जादा स्टेबल रहता है तो अच्छी बात है तो यहाँ पर आपको और भी अच्छी बात है कि design बहुत मज़ेदार मिलेगा इस phone में design बहुत खूबसूरत है gradient finishes की प्यारी लगती है और साथी सा reverse charging भी है wireless charging भी है IP68 भी है तो overall flagship phone है तो सब कुछ देखने को मिल जाता है तो यह है मेरी आज की वीडियो top 5 smartphones of April 2019 और यार आपको कौन सा phone अच्छा लगा कौन से phone का इतिजार जादा है वो मेरे को comment section में आपको बता देना है मैं बनूँगा आपको अगले episode में तब तक अपना प्रिचान में करें क्रिक है याल keep smiling and always check it guys bye bye